अपनी फैमिली को अच्छा फ्यूचर देने के लिए आदमी हमेशा पैसो के बीचे भागता रहता है पर अगर इस भागदोर्ण में फैमिली बरबात हो जाए तो फिर क्या होगा हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको नेस्ट ये 2020 की एक हॉलिवड ड्रामा मूवी एक्स्प्लिन करने वाला हूँ ये मूवी हमें बहुत ही ब्यूटिफुल सा मैसेज देखा जाती है तो अंतक इस वीडियो को ज़रू देखेगा तो भी नगजदेरी के एक्स्प्लिन्शन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन गारेक्टर रोरी को देखते है रोरी बहुत सालों पहले इंगलंड चोड़कर अमेरिका आया हुआ था रोरी एक स्टार्ट ब्रोकर है वो अपने काम में बहुत ही अच्छा था इस वज़े से वो बहुत ही रीच था आजकल उसके नियॉयोक के आफिस में कुछ प्रॉलम चल रहे थे तो इस वज़े से शायद उसके पैसे आना बंद हो जाएगा तो इस वज़े से वो वरीड था उसने फिर से अपने इंगलंड के आफिस में कॉल लगया और उसे जॉब देने के लिए फिर से वापस लेने के लिए रेडी थे ये फोन कॉल पर वो बात करता है इसके बाद उसने अपने वाइफ को उठाया अपनी वाइफ के साथ उसके दो बच्चे भी है, एक बेटी और एक बेटा इनकी फैमिली बहुत ही प्यूटिफूल थी, सब कुछ बहुत ही सही चल रहा था रोरी अपने बच्चों के साथ एक साथ ब्रेकफास्ट करता, उन्हों स्कूल छोड़ देता उसके वाइफ ऐलिसन को होर्स राइडिंग का बहुत शोग है, तो इस वज़े से एक जगा बर हो होर्स राइडिंग टीचिंग का काम करती है ये पूरी फैमिली एक दुसरे को बहुत सारा टाइम देती है, रोरी को अभी-अभी ये उपरिचुनिट आए तो एलिसन से एक दिन वो बात करता है इस कहता है, आज कल मेरे पास तो पैसे है, पर थोड़ी देर में ये पैसे आना बंद हो जाएगा मुझे फिर से इंगलंड जाना है, वैसे भी रोरी की मदर इंगलंड में थी रोरी कहता है, मुझे बहुत बड़ी opportunity मिलिया अगर मैंने इसका सही से फाइदा उठाया, तो पूरी लाइफ में हमें कुछ भी करने की जरूत नहीं पड़ेगी ये सब बात सुनकर एलिसन भी इस पर सोचने लग जाती है इसके बारे में उसने अपनी मदर से बात की, इसकी मदर कहती है बहुत सारे लोग को कंट्री छोड़ कर जाने का कभी भी चांस ने मिलता तुम्हें जाना चाहिए, अपनी लाइफ एंजॉय करनी चाहिए वेसे भी वो सही कह रहा है, वो इसकी मदर भार रहती है शायद इस कंट्री में वो अकेला फिल करता है एलिसन को भी अपनी मदर को छोड़ कर जाना जरा बुरा लग रहा था वो मजा करती है, मैंने कभी इमेजीन नहीं किया था कि मैं तुम्हें भी मिस करूँगी एक नटखट बच्ची की तरह इसके बाद एलिसन और बच यहीं इंग्लेंड आके रोरी अल्डेडी वहाँ पर पहुच गया था और एक पैलेड जैसा गर उसने अल्डेडी रेंड कर लिया है वो उक्साइटड होकर सारा गर उन्हें दिखाता है यह एक्च्छल में बहुत ज़ादा बड़ा था यही बात एलिसन उसे बताती है रोरी कहता है तुम्हें वरी करने की कोई भी ज़रुवत नहीं है जरा आगे तो देखो यहाँ पर बड़ा सागराउंड है यहाँ पर तुम खुद की होर्स राइडिंग कर सकती हो खुद की एकेडमी खोल सकती हो रोरी ने एलिसन को एक रोब भी गिव्ट दिया इसके बाद नेकसेन में रोरी को उसके ऑफिस में हम देखते है जिस तरीके से रोरी डारेक्ली क्लाइन से बात कर रहा था यह उसके बोस को बहुत अच्छा लगा बोस फिर उसे एक important meeting में लेकर गया इसमें रोरी कहता है अमेरिका में हर लोग ऐसा वानता है को कुछ भी पा सकता है यह बड़े सबने देखते है हमें इंगलेंड में भी यही सबने लोगों को दिखाने है इस country को हमें आगे लिकर जाना है यह जो रोरी का mind से change हो गया था एक company को बहुत अच्छा लगा रात में सारी family मिलकर dinner करते बच्चों को अपने school में adjust होने के लिए ज़रा time लग रहा है रोरी अपने बेटे Benjamin से बुछता है तुम्हें school कैसा लग रहा है Benjamin कहता है कि ठीक है पर रोरी ने कहा कि वो यहां का best goal है रोरी इस पर बहुत ही proud था अगली दिन रोरी ने ऐलिसन के लिए personal horse buy कर कर ला है ऐलिसन अब बहुत कुछ थी एक साथ intimate हो जाते है आज रात फिर यह दोनों party पर गए party में जब भी रोरी जिससे भी बात करता है तो वो बहुत ही अमीर है इस तरीके से उसे जताने की आदध होती है उसने नियॉक में सब को sale कर दिया था पर फिर भी वो लोग को कहता है कि मैं नियॉक में अपना paint house हमेशा रखूंगा वो बहुत ही beautiful city है ये सब बात है अलिसन को इसकी अच्छी नहीं लगती है पर फिर भी वो ignore करती है party में रोरी के boss ने अलिसन से बात की ये दोनों couples के बारे में बात कर रहे थे रोरी का boss कहता है जब हम किसी से शादी करते हैं तो उनके अच्छा यूग के साथ उनकी बुराया भी हमें accept करनी परती है एक की person में हम सारी चीज़ perfect नहीं पा सकते आज कल के couple सब कुछ एक की साथ पाना चाते है तो इसी वज़े से शायद divorce इनका होता है अलिसन को लगता है कि एक perfect partner desire करना ये कोई गलत बात नहीं party से घर पर आने के बाद एलिसन रोरी से बात करती है कहती कि यहाँ पर कितनी ज़ादा formality करनी पड़ती है एलिसन को लग रहा था कि इंग्रेंट बहुत ही pretentious है नुई यॉक में इस तरीके का pretend लोग नहीं करते थे एलिसन हमेशे ज़रा late उठती है बच्चों को स्कूल में भीजने के लिए उज़रा late हो जाती है Nixon में हम देखते हैं कि रोरी अपने बॉस के पास आया हुआ था वो गयता है मेरे पास एक बहुत बड़ी offer है एक New York की company से में बात कर रहा था वो अपनी firm buy करने में बहुत ज़्यादा interested है अगर ये deal complete होगे तो रोरी को इससे बहुत सारे पैसे में लेंगे उसे फिर से कभी भी काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके लिए बहुत ही excited था और अपने बॉस को बहुत ही अच्छे अच्छे चीज़े बताता है बॉस कहता है क्या तुम्हें कमपनी सेल करने के लिए यहाए थे रोरी कहता है कि तुमने मुझे हायर किया क्योंकि मैं तुम्हें profit कमा कर दे सकूँ बेस्ट वे कमपनी सेल करना ही है बॉस को भी आइड़ा अच्छा लगा था तो मीटिंग में करा set करते है आज रात रोरी ने अपने friends के साथ मेल कर celebrate किया एलिसन के horse riding के जगा बर एक stable बन रहा था पर वो बनाने वाले workers कुछ दिनों से काम परने आया है तो उन्हें हो call करती है उन workers ने का कि हमें कोई भी पैसे नहीं मिले है जो चेक हमें रोरी ने दिया था यह bounce हो गया है एलिसन को बहुत ही आजीब लगा इसके बाद वो जाकर bank account चेक कर दिया है तो उसमें सिर्फ 600 डॉलर्स थे है इसके बारे में उसने रोरी से बात की रोरी कहता है अभी अभी हमने वो house rain किया इसके बाद बच्चों के स्कूल के लिए pay किया horse buy किया इन सब चीजों में उसके पैसे चले गए उसने अलिसन को वरी करने से मना किया कहता है कि इस month के end में मुझे बहुत बड़ा चेक मिलने वाला है कुछ भी वरी मत करो रात में उसका mood ठीक करने के लिए उसे बाहर डिनर करने के लिए लेकर गया अलिसन कहती कि अगर सर्शूश में तुमारे बास इतने सारे पैसे आने वाले है तो मैं कुछ भी order कर सकती हो उसने बहुत ही expensive champagne order की रोरी को हमेशा लगता है कि अलिसन को champagne के बारे में कुछ भी पता नहीं है पर वो कैसी भी हो फिर भी वो पूरी बॉटल बाय कर ले दिया अगली दिन रोरी ने अलिसन से कुछ पैसे मांगे अलिसन ने उसे चुपा कर रगे थे तो रोरी को रूम के बाहर जाने के लिए गयती है रोरी को इस पर गुसा आगया आज जब वो horse riding कर रही थी तो उसको horse अच्छे से response नहीं कर रहा था उसने फिर भी अपने horse को exhaust कर वाया तो इस वज़े से नीचे गिर जाता है थोड़ी दिर में उसने response देना भी बन कर दिया अलिसन डिस्टब होगी वो जल्दी से भागते भागते जाकर एक पास के फार्म के फार्मर को लेकर आ दिया फार्मर ने का यह बहुत ही ज़ादा बिमार है इसे हमें मारना पड़ेगा वो फिर horse को ज़ादा तकलिफ ना हो इसलिए उसे शूट कर देता है अलिसन बहुत रोई इसे के पैरलेल में हम देखते है यह रोरी की कमपणी को सेल करने की जो डील चल रही थी इसमें कोई भी कॉंटक हो नहीं पा रहा था इसके बारे में उसने जाकर अपने बहुत से बात की तो बहुत कहता है यह डील में नहीं करने वाला बॉस ने अपनी कमपनी जिस तरीके से create की थी उसकी legacy को वो new company पूरी तरीके से मिटा देती यह उसे नहीं चाहिए था इस बात पर रोरी बहुत ही गुसा हो जाता है वो कहता है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो बॉस कहता है कि तुम सिर्फ पैसो के बारे में सोचते हो तुम बहुत ही talented हो तुमें profit कैसे कमाना है यह पता है पर तुमें इस तरीके से एक जगा पर stable रहना भी सिखना चाहिए अलीसन ने जब अपने बेटे को बताया कि उसके horse की date हो चुकी है तो उसे बहुत ही support करते है उन्होंने horse को एक proper memorial दिया आज पूरी रात रोरी घर पर नहीं आया था अगली दिन अलीसन अपने horse को बरी कर देती है हम देखते हैं कि रोरी अपनी मदर के पास आया था बहुत साल हो चुके पर रोरी ने अपनी मदर से कोई भी contact नहीं रगा था उसकी मदर को ये भी नहीं पता कि रोरी ने शादी की है उसकी बच्चे भी है वो अपनी family की photo दिखाता है वो अपनी मदर को कह रहा था तुम अगर चाहो तो हमारे पास आकर रह सकती हो उसकी मदर ने कहा कि मुझे आप तुमारे बारे में कुछ भी पता नहीं है वो directly उसके साथ आकर नहीं रह सकती वो फिर भी इसके बारे में सोचने वाली है रोरी अपनी मदर पर जारा गुसा हो गया था क्योंकि अपनी लाइफ में अपनी मदर को invite कर रहा था पर इतने सालों बात कोई भी contact ना रखी हुए वो ऐसा कुछ भी कर नहीं सकता घर पर आने के बाद ऐलीसन रोरी पर बहुत जादा गुसा थी उसने फोन का भी बिल पे नहीं किया था इस वज़े से connection इंका टूट चुका है अलीसन अपने horse के बारे में उसे बताती है तो रोरी कहता है कि शायद उस आदमी ने मुझे faulty horse दिया अलीसन को sympathy देने के बावजुद उस आदमी पर ही गुसा हो गया अलीसन ने अल्डेडी उस horse को बरी कर दिया था तो इस पर भी वो गुसा हो जाता है रोरी कहता है मैं उस पर test कर सकता था जिस आदमी ने मुझे फसाया है उस पर मैं case कर सकता हूँ यह horse 5000 डॉलर का था रोरी को सिर्फ पैसो की पड़ी थी तो इस बात पर ऐलीसन के साथ उसका जगड़ा हो जाता है कुछ से मैं ऐलीसन कहती है कि तुम्हें पता है कि तुम्हारा problem क्या है तुम्हें एक बहुत ही poor लड़के थे और अब reach होने का सिर्फ pretend करते हो रोरी कहता है कि आफकोस मैं वैसा हूँ यह जो सारी चीजे मेरे पास है इस पर मैं बहुत proud हूँ इस सब कुछ में deserve करता हूँ मुझसे मिलने के बाद तुम्हारी कोई भी आउकाद नहीं थी तो अपने डॉटर के साथ एक सड़े हुए apartment में रह रही थी इसका मतलब है ऐलीसन की डॉटर यह रोरी की step-daughter है बेंजामिन उसका actual वेटा था अगली दिन रोरी ने अपने फ्रेंड के साथ मिल कर एक अच्छे डील पर काम करना स्टार्ट कर दिया आज कर अलीसन के पास भी पैसे नहीं तो पास के फार्म में वो कुछ काम ले लेती है उसे बेंजामिन के स्कूल से कॉल आया तो बेंजामिन ने किसी को मारा हुआ था वो जब उसे लेने के लिए गई तो बेंजामिन रोने लगता है वो कहता है मुझे बड़े बच्चे बुली कर रहे थे अलीसन कहती है अगर तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा था तुमने मुझे क्यों नहीं बता है बेंजामिन कहता है मुझे बता है कि तुम्हारे और फ्यादर की बीच में छगड़ा चल रहा था मैं तुम्हें और वी वरी करवाना नहीं चाहता था अलीसन उसे गले लगा लेती है गर में अलीसन की बेटी अपने ओल्ड फ्रेंड के साथ थी कि अलीसन को अच्छा नहीं लगता पर उसकी बेटी उसका कुछ भी नहीं सुनती आजराद रोरी अपने क्लाइन के साथ डिनर के लिए अलीसन को भी लेकर जाता है इस डिनर पर भी हो जदा रहा था कि वो बहुत ही रीच है वो एक प्ले के बारे में बता रहा था अलीसन सब चीजों से तंग आ चुकी थी तो इस बात पर वो हज देती है कहती है मेरे हस्बन ने कभी भी ठेटर में पाव भी नहीं रखा वो फिर गुसे में यहां से चली खे तो रोरी भी उसके पीछे आता है अलीसन उसे मिली नहीं पर क्लाइन अब उसके साथ काम नहीं करना चाहता था उसका फ्रेंड उसे समझाता है कि वो लोग सिर्फ मेरे साथ ही काम करना चाहते है इस बात पर रोरी बहुत ज़ादा गुसा आ हो गया अलीसन गाड़ी लेकर चली जा चुकी थी तो रोरी को एक कैब लेनी परती है कैबी उसे बुझता है तुम काम क्या करते हो रोरी ने कहा कि मैं प्रिटेंड करता हो कि मैं अमेर हूँ कैबी बुझता है कि ऐसा क्यों करते हो तो रोरी कहता है कि मुझे पता नहीं उसने कहा कि एक बार मेरे पास बहुत सारे पैसे थे One million dollars मुगे लगा कि ऐसे ही पैसे मेरे पास हमेशना आते रहेंगे पर अब मेरे पास कुछ भी नहीं कैबी बुझता है कि तुम्हारे बच्चे है रोरी ने कहा कि हाँ दू बच्चे है तो कैवी नहीं कहा तुम्हें लाइफ में और कुछ भी नहीं चाहिए सब कुछ खोने के बाद भी तुम्हारे पास बहुत सही चीज़े है हम इस वर्ल्ड में आएं तो हमारे बच्चों के लिए ही वो बुशता है कि क्या तुम अच्छे फादर हो रोरी ने कहा कि अफकोस मैं अच्छा फादर हूँ मैं कभी भी उन पर हाथ नहीं उठा था उन्हें जो भी चाहिए ये सारी चीज़े लेकर देता हो कैवी कहता है ये चीज़े तो बहुत ही बेसिक है इससे तुम अच्छे फादर नहीं बनते तुम्हें अब अपनी लाइफ को सही से ट्रैक पर लाना पड़ेगा एक जौब ले लो थोड़ी से पैसों के लिए तुम काम कर सकते हो पर फिर भी अपने फैमिली को तुम खो नहीं सकते है तुम्हें अक्छुली क्या चाहिए ये तुम्हें पता होना चाहिए रोरी को सही में उसे क्या चाहिए इसके बारे में कोई भी आईड़ा नहीं था कैवी ने अपनी कार रोक थी और हो कहता है अब यहाँ से निकल जाओ उसे पता था कि रोरी के पास कोई भी पैसे नहीं है रोरी कहता है घर पर पोस्टनी के बाद में तुम्हें पे करता हो पर कैवी ने बात नहीं मानी रोरी को ऐसे ही चलते चलते घर पर जाना पड़ता है इसे के पैरलर में हम देखते हैं कि इनके बेटी ने घर पर अपने फ्रेंज के साथ मिलकर एक पार्टी रखी थी इस पार्टी में बेंजमिन बहुत ही ज़ादा डर जाता है तो एक कोने में जाकर बेटा हुआ था सुबह ऐलिसन ने घर को देखा तो पार्टी को ज़ेसे बहुत ज़ादा डर्टी हो गया था वो जाकर बेंजमिन को डून दिया तो बहुत ही डरा हुआ था उसने उसे सहारा दिया बाहर ऐलीसन ने अपने होस को बरी किया था तो उसके उपर की मिट्टी बाजु हो जातीय इस बाद से वो बहुत डिस्टर हुए वही पर बहुत रोई ये देख के उसकी बेटी भी उसे सहारा देतीय बेंजामिन को घर पर लेकर आए उसके लिए breakfast बनाया थोड़ी देर में रोरी भी चलता चलता घर पर पहुच जाता है सारे लोग breakfast कर रहे थे रोरी ने का मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा उसके पास जो एफैमिली है इसे उख खोना नहीं जाता पर अभी भी उपैसों के बारे में बात कर रहा था कि मैं ऐसा करूँगा हम यहाँ वर जाएंगे मैं अपनी खुद की company खुलूँगा यह सब बाते सुनकर ऐली सन उसके पास जाती है उसे चेर पर बिठाती है और कहती है हमारे साथ breakfast करो अगर यह एक family की तरह चीज़ों को treat करेंगे तो सब कुछ perfect होगा रोरी जो भी यह सब try कर रहा था तो उसने भी अब family की किमत जान ली है वो किसी भी हलत में अपनी family को खोना नहीं चाहता अलीसर ने जिस तरीके से उसे breakfast के लिए invite किया एक सहारा दिया जिसे उसने भी उसे माफ कर दिया है उसकी बेटी भी उसे हक कर दिया यह family हमेशा एक दूसरे को सहार देकर support करते रहेंगे इसे के साथ पूरी family breakfast करते हुए एक beautiful से scene पर इस movie का end होता है यह movie हमें बता कर जाती है कि actual में life में important कहा है जो है हमारी family इसे एक message के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर करतीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आते रहता हूँ प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नम्यू के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया